छत्तीसगढ़ जिला कोरिया से बड़ी खबर। महिला एवं बाल विकास विभाग के डीपीओ जी पर हुआ पथराव, बाल बाल बचे सीएस सिसोदिया। ग्राम सभा की ड्यूटी कर भरतपुर से वापस लौट रहे थे। जिला कोरिया के बैकुंठपुर अधिकारियों में भय व्याप्त। ग्राम सभा कार्यक्रम से लौट रहे महिला एवं एवं बाल विकास विभाग कोरिया के जिला कार्यक्रम अधिकारी चंद्रेश सिंह सिसोदिया की कार पर पथराव करने की घटना प्रकाश में आने के बाद से अधिकारियों में काफी दहशत है। यही घटना की जानकारी मिलने के बाद ही एडिशनल एसपी पंकज शुक्ला ने अपनी पुलिस टीम को पताशाजी के लिए लगा दिया। मिली जानकारी के अनुसार ग्राम सभा की ड्यूटी महिला एवं बाल विकास विभाग के डीपीओ चंद्रेश सिंह सिसोदिया अपनी किराए की वाहन से भरतपुर दौरे से वापस लौट रहे थे। इसी दौरान वाहन पर पहाड़ हंसवाही गांव के समीप अज्ञात व्यक्तियों द्वारा पथराव कर कार का कांच छोड़ दिया। उस वक्त उनके साथ विभाग के कमलेश राजवाड़े के अलावा वाहन चालक भी था। वहां मोबाइल का नेटवर्क न होने से डीपीओ चंद्रेश सिसोदिया किसी को सूचित भी नहीं कर सके। घटना के बाद भयभीत चंद्रेश सिसोदिया किसी तरह से बेल बहरा तक आए। उसके बाद फिर उदालकाचार स्टेशन से ट्रेन पकड़कर बैकुंठपुर रोड स्टेशन तक पहुंचे। उसके बाद एडिशनल एसपी पंकज शुक्ला कोरिया जिला को घटना की जानकारी दी। घटना की जानकारी अन्य अधिकारियों में भी जनकपुर दौरे को लेकर भय व्याप्त हो गया है। इस संबंध में एडिशनल एसपी पंकज शुक्ला जिला कोरिया ने बताया कि जानकारी मिलने के बाद पुलिस टीम को घटना की पताशाजी करने के लिए लगा दिया गया था, लेकिन रात होने की वजह से कुछ सुराग नहीं मिल सका। ज्ञान न्यूज चैनल से छत्तीसगढ़ प्रभारी नरेंद्र महोत की रिपोर्ट।